बंदा बता दी ये बहुत बार पुरानी है।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Shashi designs यूट्यूब चैनल में। तो देखिए, आज फिर एक न्यू डिज़ाइन की वीडियो लेकर आए हैं।
गाड़ी ना खोल दी।
तो ये पफ Sleeve Design है और ये डिज़ाइन आजकल काफ़ी ट्रेंडिंग में चला हुआ है।
मेरे तो
तो ये डिज़ाइन बनाने के लिए हमने स्लीव ली है और इसकी जो लंबाई है ये है पंद्रह इंच की। पंद्रह इंच की स्लीव है और आगे से देखें तो यहाँ से दस इंच की लंबाई है और ऊपर से देखें तो यहाँ से चौदह इंच है। तो देखिए, इसकी कटिंग हमने पहले ही की हुई है। तो अब यहाँ पर हम कपड़े को ऐसे लेंगे और मशीन यहाँ पर चलाएँगे। तो देखिए, मशीन की चाल को ना बहुत बड़ा कर लेना है और ऐसा कर लेने से ना ये सलवटें अपने आप पड़ती जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सलवटें पड़ गई हैं और इस प्रकार हम ये डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखिए, तो सलवटें पड़ गई हैं और अब हम, हमने एक और कपड़ा लिया है, इसकी लंबाई ग्यारह इंच है और ये कपड़ा हमने जो हमारी कुर्ती होती है उसके नीचे जो बॉर्डर होता है वह है। तो देखिए, इसको यहाँ पर ऐसे लगाएँगे और इन सलवटों को ना एक समान कर लेंगे और फिर यहाँ पर लगाएँगे। ये देखिए, तो कपड़े को यहाँ पर रखते हुए और मशीन को चलाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन आप सभी को कैसा लगेगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन का बटन भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप सभी तक आता रहे। ये देखिए, तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है और इसी कफ को यहाँ पर अटैच कर दिया है। तो देखिए, आगे की साइड से ये कंप्लीट हो गया है। अब हमने एक दूसरी बाजू को भी ऐसे ही पहले बना लिया है। ये देखिए, तो अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए, अब ऊपर की साइड भी मशीन की चाल को बिल्कुल बड़ा कर लेना है और फिर ऐसे ही सलवटें डालनी है। ये देखिए, तो मशीन की चाल को बड़ा कर लेने से, मशीन चलाने से ऐसे सलवटें डल जाती हैं और अब इनको ऐसे एक समान कर लेंगे और बिल्कुल बीच में रखेंगे। तो देखिए, जहाँ पर हमारा पफ बनेगा वहाँ पर हमने इन सलवटों को बीच में कर लिया है और अब यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए, जिसकी जितनी भी बाजू की बाजू है उतने अनुसार, उसके अनुसार आप सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है और ये हमारी पफ Sleeve Design है, ये बनकर तैयार हो गई है। अब देखिए, इसको हम अपनी कुर्ती पर कैसे अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हम बीच वाला पार्ट लेंगे और यहाँ पर दोनों साइड से ऐसे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको अंदर की साइड करते जाएंगे और जो तीरे हैं हमारे यहाँ से इनको ऐसे स्लीव को सीलते जाएंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर बिल्कुल ऐसे गोलाई में स्लीव को सील देना है और जो सलवटें हैं इनको बिल्कुल तीरे के ऊपर रखना है ताकि ये पफ ऊपर बने। ये देखिए, तो बिल्कुल सलवटों को एक समान करते हुए और यहाँ पर सिलाई करते जाना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये स्लीव डिज़ाइन आजकल काफ़ी ट्रेंडिंग में चला हुआ है और ये पहनने में भी काफ़ी अच्छी लगती है और बनाने में ये बिल्कुल इजी है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। ये देखिए तो ये स्लीव है, ये बनकर तैयार हो गई है। तो ये डिज़ाइन आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और आप सभी ने हमारी वीडियो को यहाँ तक देखा, इसके लिए थैंक्स।